नमस्कार सभी को और कल आपने देखा कि लियोनल मैसी जो है उन्होंने सातवी बार दुनिया के सर्वस्रेस्ट फुटबॉलर का खिताब जीता जो की बहुत ही मतलब काबिल तारीफ बात और लियोनल मैसी के लिए हम जैसे लोग क्या शब्द बोले वो अपने आप में एक बह अच्छे फैंसुत होते हैं मैसी से बिलकुल भी यहट नहीं करते मैसी को बहुत प्यार करते बहुत पसंद करते हैं और अकर देखा जाय मेरा परसुनर आले earlier तो लोग रॉनालडो से उतना गेम स्टॉयल नहीं सिखते जितना की वो मैसी से सिखते हैं क्योंकि और ऐसा रोनाल्डो फैन में मेसी के लिए बहुत खुश हूँ और बात किजा हमारे रोनाल्डो की तो देखिए वो तो बहुत नीचे चलेगा इस बार की वोटिंग में लेकिन कोई बात नहीं रोनाल्डो तो रोनाल्डो है फिर से उठेंगे क्योंकि एज सिर्फ एक नमबर रोनाल्डडो के लिए आप देख सकते हैं इसouses में रोनार्डो किस तरह का किरतिवान बफारे और लियोनल मेसी को बदाई उनके टीम को और उनके परिवार को बहुत बहुत बधाई एक रोनालडो फैन की तरफ से और भारती फुटबॉल फैन की तरफ से और पूरे भारत की और से क्योंकि भारत में जितना मेसी को प्यार किया जाता है मुझे नहीं लगता दुनिया में और कहीं किया जाता होगा मतलब भारत में मेसी रोनाल्डो की जो फैन फॉलोइंग है मुझे लगता है कि दुनिया में सबस्च जाता फैन फॉलोइंग यही होगी क्योंकि आप देख सकते हैं कि लोग मरे जाते हैं ने रोनाल्डो मेसी लेकिन उएक तरह की गलत चीज़े यह करते हैं कि वो आपस में दोनों को compare करना यह सब चीज़े करने लगाते हैं जबकि यहां पर यह दोनों legends हमको सीखना है यह legends हमको motivate करते हैं हमको football में आगे जाने की प्रिड़ना देते हैं तो यह चीज़ सीखना है ना कि उनको compare करना है जब खुदी आपस में comparison नहीं करते हैं तो हम कौन होते compare करने वाले लोग अकसर यही करते हैं दो बेस्ट लोगों को आपस में compare करना यह न करें ज्यादा अच्छा होगा कि हम उनसे सीखें अब आप में से कई लोग बोलेंगे कि भाई इस साल तो रॉबर्ट लेउन डॉस्की डिजर करते थे ऐसी काफी चीज़ आपके दिमाग में चल रही होगे तो भाई देखिए जो बीद गई सो बीद गई अब तो मेंसे जीच चुके हैं तो आपके इस comments का कोई मतलब तो रह नहीं किया बस आप रॉबर्ट लेउन डॉस्की के लिए थोड़ा सा आप दुख जयता सकते हैं कि भी लेउन डॉस्की जीत सकते थे तो भई रॉबर्ट लेउन डॉस्की कितने अच्छे प्लियर हैं ये कोई voting उनको नहीं बता सकती कि vote करके बताएंगे कि वो best player है या नहीं वो है बहुत अच्छे प्लियर लेकिन इस बार जो मेंसे जीच चुके तो आपको इस बात को मानना है और इस बात से खुश होना है चाहे आप रोनाल्डो के फैन हो चाहे लेवन डौस्की के फैन हो चाहे आप किसी के भी फैन हो ठीक है इससे मैटर नहीं करता और मेसी एक बहुत बड़ी मिसाल है जो की न सिर्फ यंग जनरेशन को बलकि बड़े लोगों को भी एक प्रिरना दे कि कैसे अपने परफॉर्मेंस को स्पीक पर रखा जाता है और बस आप इसी तरफ प्रेरित हो के अपने फुटबॉल करियर में आगे जाए चाहे आप किसी भी देश के हो आप इंडिया के हो चाहे इंगलेंड के हो चाहे आप अरजेंटीना के हो मैटर यह नहीं करता है कि करता है कि आप फुटबॉल के लिए कितनी महनत कर रहे हो आप जरूर उपर जाओगे और आपको कोई दुनिया की दिवार उस लेवल तक जाने से नहीं रोख सकती है ठीक है और खासकर हम भारती फुटबॉल फैन मेसी को बहुत प्यार करते हैं और मेसी से बहुत कुछ जाएगा और हर भारती फुटबॉल फैन इन दोनों प्लेयर्स को भारत में देखना चाहता है तो मैं सभी फुटबॉल फैन से गुजारिस करूंगा कि जो भी प्लेयर्स होते हैं सब की जग करें अइसा नहीं किसी से हेट करने बस इतने कहना चाहता हूँ और जिस तरह से आप भारती फुटबॉल फैन यूरोप फुटबॉल को फॉलो करते हैं और बहुत प्यार उनको देते हैं वैसे ही आप भारती फुटबॉल को भी देते रहें क्योंकि जितना प्यार उनके लिए आप दे रहें उतना ही हमारे लोगों के लिए भी जरूरी आपका प्यार तो इसी तरह से हम आगे उठ पाएंगे, तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, जै हिंद, जै भारत!